Hello everyone, welcome back to our channel. So friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ winter special hot energy milk, या आप इसे एंटी एजेंट energy booster भी कह सकते हैं। गाइस, नाम से ही पता चलता है ये कितना एनर्जी वाला मिल्क होगा। सो गाइस, आप नॉर्मल दूध तो पीते ही होगे, नॉर्मल मिल्क पीने से ही इतना फ़ायदा होता है, तो आप अगर इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करके पियोगे तो कितना फ़ायदा होगा। सो गाइस, मैं आपको बताती हूँ कि इसमें मैंने क्या क्या मिलाया है और इसके क्या क्या प्रॉफिट हैं। सो गाइस, मैंने यहाँ पर हाफ लीटर दूध लिया है। Then हमें दूध को बॉयल करना है। इसे हम बहुत अच्छे से बॉयल करेंगे, क्योंकि जब ये अच्छे से बॉयल हो जाएगा तभी हम इसमें धीरे धीरे ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। गाइस, मिल्क बहुत ज़रूरी होता है बॉडी को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। Then इसमें हम मिल्क में बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड करके अगर पियेंगे तो उससे हमारी बॉडी को और अच्छी एनर्जी मिलेगी और अच्छा बूस्टर मिलेगा। तो गाइस देखिए, ये अच्छे से बॉयल हो गया, मिल्क बॉयल होना शुरू भी हो चुका है। Then इसमें अब हम डेट्स डालेंगे, यानी खजूर। तो यहाँ पे मैंने 5 to 6 खजूर को चॉप्ड कर लिया है, इसका बीज निकाल करके मैंने इसे छोटे छोटे से कट कर लिया है। Then इसे हम डालेंगे। मेन इंग्रेडिएंट है ये खजूर, इसे डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये ठंड में बहुत काम करता है। खजूर क्या करता है, हमारे बॉडी को बहुत अच्छे से मेंटेन करके रखता है। इसमें बहुत सारे विटामिन है, ये हड्डियों को बहुत मजबूत करके रखता है। तो गाइस, हम इसको अच्छे से बॉयल करना शुरू करेंगे। तो ये हमने पहले खजूर डाल दिया। Then इसके बाद मैं यहाँ पे 5 to 6 बादाम एंड 5 to 6 काजू को क्रश कर लिया है। मैंने इसको ब्लेंड नहीं किया है गाइस, क्योंकि ब्लेंड करने से ना पूरा सा महीन दरदरा हो जाता है, जो कि मिल्क में टोटली एब्जॉर्ब कर लेता है, मिल जाता है, तो वो उतना सही नहीं लगता। तो गाइज, मैंने यहाँ पे इसको चॉप्ड करके डाला है, जिससे क्या होगा कि दूध में ये धीरे धीरे से फूल जाएगा अच्छे से, एकदम दूध को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा मिल्क को। तो जब आप पियोगे तो आपके हर सीप में जब खजूर वगैरह और ये काजू बादाम के छोटे छोटे से टुकड़े जाएंगे तो ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो गाइज, मैंने ये दोनों चीज़ें डाल दिया है। Then इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ये धीरे धीरे से कलर चेंज करने लगा है। आप देख सकते हो ये वाइट से थोड़ा थोड़ा येलो कलर में होने लगा खजूर, क्योंकि खजूर अपना कलर छोड़ करके ये डिजॉल्व हो रहा है मिल्क में। Then यहाँ पे सबसे मेन इंग्रेडिएंट ये भी है दालचीनी। दालचीनी ऐड करेंगे। दालचीनी क्या होगा कि हमारे पाचन जो होता है ना, पाचन शक्ति, उसको बहुत ही अच्छे से मेंटेन करता है और हमें गैस अपच वगैरह से भी दूर रखता है। तो हमें इसमें ये डालना होगा। इससे क्या होगा, थोड़ा सा टेस्ट भी अलग हो जाता है। नाउ इसमें हम अब यहाँ पे सौंफ डालेंगे। मैंने यहाँ पर 1 टेबल स्पून सौंफ लिया है। Then इसे अच्छे से क्रश कर लिया है। सौंफ क्या होगा कि हमारे एक तो ये माउथ फ्रेशनर का भी काम करता है और ये काफ़ी अच्छा भी होता है, स्मेल बहुत इससे अच्छी आती है। Then इसमें मैंने थोड़ी सी इलायची डाली है। इलायची ऑप्शनल है, बट मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सिर्फ स्वाद के लिए इलायची डाला है। सो गाइस देखिए, ये कितना अच्छा बॉयल होना शुरू हो गया है और मैंने सब कुछ डाल दिया है। और उस टाइम जब आप बनाओगे ना, आपके किचन इतना अच्छा स्मेल करने लगेगा इन सब चीज़ों से। तो गाइस, ये ऑलरेडी इतना मीठा होता है, आप चाहे तो चीनी इसको अवॉइड भी कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पे 2 टेबल स्पून चीनी ऐड किया है। तो गाइस, अब हमें चीनी वगैरह सब कुछ ऐड करने के बाद कम से कम हम इसे 10 मिनट तक बॉयल करेंगे, क्योंकि हमारा जितना दूध है उससे थोड़ा कम हो जाना चाहिए, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाना चाहिए।
और ये ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है मिल्क, काफ़ी अच्छे से फूल भी गए हैं और ये थोड़ा सा मिल्क कम हो गया है हाफ लीटर से। और गाइस क्या है कि इसमें जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं सब में कुछ ना कुछ विटामिन्स होते ही हैं, सब में सब कुछ होता है। तो अगर आप इन सबको मिक्स करके अच्छे से बॉयल करके आप इसे रात में सोते टाइम पी लो या फिर मॉर्निंग में पी लो, जब आपका मन करे आप इसको पी सकते हो। गेस्ट आएगा आपको गेस्ट को भी दे सकते हो ये वाला मिल्क, काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी बेनिफिट भी देता है विंटर में। और विंटर में तो खास करके थोड़ी सी हीट की बहुत ज़रूरत होती है, तो आप इसे पियोगे तो आपको एनर्जी भी मिलेगा, प्लस बूस्टर, काफ़ी एनर्जी booster भी रहेगा। सो गाइज़ ये हो चुका है ना, अब इसे हम सर्व करेंगे और इसे हमें गरम गरम ही सर्व करना होगा। और इसका कलर आप देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है, एकदम चाय वाला कलर आ गया है। तो गाइज़ देखिए मैं अब यहाँ पे सर्विंग प्लेट में इसको सर्व करूँगी। गाइज़ आप एक बार इसे ज़रूर बनाना, ट्राई करना, आप जैसे मैंने बनाया सेम वैसे ज़रूर बनाना। It's very delicious और ये बहुत ही ईजिली बन के रेडी होता है और ये पीने में बहुत अच्छा लगता है। बच्चे तो बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले मिल्क, बच्चे जैसे दूध नहीं पीते हैं, बट आप इस तरीके से बना करके दोगे ना, यकीन मानो वो ज़रूर से ज़रूर पीना शुरू कर देंगे। और ये काफ़ी टेस्टी भी लगता है। सो आप मैं आपको पास से दिखाती हूँ ये कितना अच्छा लग रहा है एंड इसके जो ड्राई फ्रूट्स ऊपर ऊपर आए हुए हैं ये कितने अच्छे लग रहे हैं। सो गाइस अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना and also press the bell icon. Thank you.